Hello dear learners, PG is here and welcomes you in PG point. तो मैं आज आपको बता दूं, यदि आपने 2022 में बीएड में प्रवेश लिया है और अगर आपने CSJMU से किसी भी एफिलेटेड कॉलेज में प्रवेश लिया है तो ये वीडियो आपके लिए अति उपयोगी साबित होने वाला है। आप सेशन के एंड तक बने रहिएगा, आपको नई नई जानकारियां मिलेंगी यहाँ से। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि CSJMU 2022 BEd FIRST SEMESTER की क्लासेस आपको यहीं पर मिलेंगी और पूरा कोर्स ना सिर्फ अपितु आपको सारे प्रीवियस ईयर पेपर और पेपर के टाइम पे स्पेशल प्रैक्टिस सेशन भी करवाए जाते हैं। तो यदि मैं सबसे पहले स्ट्रक्चर की बात करूं तो आप देखिए, सबसे पहले आपको चार पेपर होने हैं, पेपर वन, टू, थ्री और पेपर फोर। पेपर वन जो है वो आपका फिलोसॉफिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन, मैं आपको हिंदी में बता दूं, शिक्षा के दार्शनिक परिप्रेक्ष्य। सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन आपका paper 2 है, जो जिसको आप क्या कहेंगे, शिक्षा के समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य। पेपर 3 है आपका साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन, यानी कि शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य। अब आपके पास पेपर 4 में तीन ऑप्शन मिलेंगे। तीन ऑप्शन का मतलब एक तो आपका इंक्लूसिव एजुकेशन यानी समावेशी शिक्षा, वैल्यू एंड पीस एजुकेशन यानी मूल्य एवं शांति शिक्षा, जेंडर स्कूल एंड सोसाइटी यानी कि लिंग, स्कूल एवं समाज। ये तीन पेपर हैं। अब मान लीजिए आपके जो स्कूल है उसमें बहुत से बच्चों ने वैल्यू एंड पीस ले रखा है, तो आप भी वैल्यू एंड पीस ले लो। मतलब अलग-अलग कॉलेज के बच्चे अलग-अलग विषय के पेपर चूज करते हैं। जो पेपर आप इन तीनों में से एक कोई लोगे वो आपका चौथा पेपर हो जाएगा, यानी कि तीन तो कॉमन हो गए, चाहे आप कोई भी बच्चे हो किसी भी कॉलेज के, पेपर 1 2 3 तो सबका यही होने वाला है, शिक्षा के दार्शनिक परिप्रेक्ष्य, समाजशास्त्री और मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य का। पेपर 4 में आपने जो सेलेक्ट किया होगा आपको उसको क्वेश्चन पेपर मिलेगा, आपको वो सॉल्व आउट करना पड़ेगा। ठीक है, ये बात हो गई। 100 नंबर में आपका 75 नंबर का एक्सटर्नल होगा, 25 नंबर का इंटरनल होगा। इंटरनल में आपका क्या होगा भाई, इंटरनल में आपके जो आपके मिड टर्म एग्जाम होते हैं वो आपकी अटेंडेंस है ना, और आपके कह सकते हैं हम कि जो वाइवा वगैरह होता है उनसे संबंधित मार्क्स मिलते हैं आपको। तीसरी बात आती है मैम, प्रैक्टिकल के नंबर कैसे मिलते हैं। हमने कहा प्रैक्टिकल में आपको दो प्रैक्टिकल एजुकेशनल साइकोलॉजी यानी कि जो आपके मनोविज्ञान आपने पढ़ाना ऊपर पेपर 3, उससे संबंधित आपके दो प्रैक्टिकल होंगे 30 नंबर में। उसके बाद में आपको एक visit special school and identify the problems of different abled student, यानी कि अलग अलग जो क्षमताओं के जो बच्चे हैं उनके विषय में आपको एक जानना है, जांच करनी है, मतलब देखना है, विजिट करना है स्पेशल स्कूल्स में, और उनकी क्या क्या परेशानियां हैं उनके डिफरेंशियलिटी के कारण, इस पर आपको एक रिपोर्ट या आपको एक फाइल बनानी है जो आपके 20 नंबर की होगी, यानी कि 50 नंबर का आपका प्रैक्टिकल कुल मिलाकर के ये होगा। बाकी के जो आपके बचे हुए विषय हैं कौन कौन से, जो आपका विषय है पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी और म्यूजिक ड्रामा, इनका कोई पेपर नहीं होगा, इनके आपको स्कूल की तरफ से ग्रेड्स दिए जाएंगे और ये मतलब यूनिवर्सिटी की तरफ से इनका कोई पेपर नहीं होगा, ठीक है। ये आपका कॉलेज के एंड से होगा जो आपको ग्रेड्स वगैरह मिलेंगे, ठीक। तो इस तरीके से आपने क्या देखा कि चार पेपर होंगे आपके सौ सौ नंबर में, सौ, दो सौ, तीन सौ और चार सौ, ठीक। और पचास नंबर के आपके ये दोनों प्रैक्टिकल होंगे। तो यानी कि कुल आपका जो सेमेस्टर वन है वो कितने नंबर का हो गया भैया, साढ़े चार सौ नंबर का, जिसमें से पचास नंबर का क्या है, प्रैक्टिकल है, और बाकी के चार सौ नंबर में आपको क्या करना है, बाकी के चार सौ नंबर में आपको पेपर देना है, उनके असाइनमेंट्स बनाने, उनका मिड टर्म देना है। सबसे पहले आपके साथ मिड टर्म एग्जाम होंगे, उसके बाद में आपके फाइनल ईयर के पेपर होंगे। मिड टर्म का मतलब ये होता है कि सेमेस्टर के मिड में होने वाला एग्जाम, यानी कि जो जो आप लोगों ने इनका कवर कर रखा होगा, पढ़ा दिया गया होगा, उसके बाद में आपका मिड टर्म एग्जाम होगा। मैम पेपर का मोड क्या रहेगा, इससे पहले वाला जो आपका बैच था, यानी कि जो आपका दो हज़ार बाईस में आप तो दो हज़ार इक्कीस वाला हमारा बच्चा था, उसके जो पेपर हुए थे वो MCQs मोड में हुए थे, क्योंकि सेमेस्टर प्रणाली आपकी दो हज़ार इक्कीस से ही लागू हुई है CSJMU में। तो अगर उसकी बेसिस पे आधार पे बात करें तो इससे पहले इनका MCQs मोड में हुआ था। आप लोगों का क्या मोड रहेगा ये यूनिवर्सिटी की तरफ से जानकारी आते ही हम आपके संग साझा कर देंगे। ये आपका देखिए पेपर, अब जो आपका समझिए, इसके बाद आपको हम एक वीडियो देंगे जिसमें पेपर वन के हिंदी में कौन-कौन सी यूनिट्स हैं, मतलब हिंदी मीडियम वाले बच्चों को कोई दिक्कत ना हो। फिर अभी हम आपको इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को भी एक तरीके से दिखा देते हैं, थोड़ा सा एक रिव्यू दे देते हैं कि जैसे कि आप देख पा रहे हैं DETAILED SYLLABUS की अगर हम बात करें तो जैसे पेपर वन का आपका फिलोसफिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन है, यानी शिक्षा के दार्शनिक परिप्रेक्ष्य, तो आपको इसमें basics of education, philosophy and education, Indian and western philosophy, और साथ में आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, Indian and western perspective of educational thinkers, यानी जो विचारक होते हैं उनकी बात। चार यूनिट आपको इस तरीके से पेपर वन में, paper two, paper three, paper four में पढ़नी पड़ेंगी। अब ये यूनिट क्या क्या है मैम, इनको हिंदी इंग्लिश दोनों में बताइए। हमने कहा उसके लिए आप लोग नेक्स्ट वीडियो के लिए तैयार रहिएगा देखने के लिए। हमारे टेलीग्राम चैनल से पहले जुड़ जाओ आप, टेलीग्राम चैनल का नाम है Pg Point. क्लासेस आपकी पाँच नवंबर से शुरू हो जाएंगी। कितनी तारीख से भैया? पाँच नवंबर से शुरू हो जाएंगी। एक क्लास आपकी रात्रि नौ बजे होगी। कितने बजे होगी? एक क्लास आपकी रात्रि नौ बजे होगी रोज, ठीक। और एक क्लास हो सकता है आपकी शाम को सात बजे कर लें। तो इसलिए आप क्या करो, सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, उसके बाद में PG Point ऐप इंस्टॉल कर लो। वहां पर हम आपको अभी कोई कंटेंट नहीं है वहां पर, लेकिन फर्स्ट सेमेस्टर का हम एक बहुत अल्टीमेट कंटेंट लॉन्च करेंगे आपको, जिसमें आपको univer-, unit wise theory, unit wise आपको MCQs, UNITWISE आपको प्रीवियस मतलब क्वेश्चन सब मिलेगा। लेकिन उसके लिए आपको अभी हम बता दें वन मंथ नियर अबाउट लग जाएगा। वन मंथ भी नहीं तो अगर हाँ ट्वेंटी टू थर्टी डेज तो लग ही जाने हैं।
तो हम आपको एक पेड कोर्स देंगे जो इससे पहले वाले बच्चों ने पढ़ा है, उनसे लाख गुना वो अच्छा मतलब और उसमें थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे। और जैसे ही वो पेड कोर्स लॉन्च होगा आपको मैं सूचित कर दूंगी, क्योंकि पढ़ाएंगे तो हम आपको है ये पाँच नवंबर से। तो एक बार फटाफट से चैनल पढ़ना है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। और नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बता रहे होंगे कि जो भी आपके ये पेपर्स हैं, जो भी आपके ये पेपर्स हैं, इनके अंतर्गत कौन सी यूनिट आएंगी वो भी हिंदी मीडियम में बताएंगे। तो किसी को कोई दिक्कत लेने की आवश्यकता नहीं है, इंग्लिश हिंदी बोथ मीडियम में बता रहे होंगे। तो अगर चैनल पढ़ना है सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिए। जानकारी अच्छी लगी है तो लाइक करना नहीं भूलिएगा। और bed first semester की क्लासेस के लिए रोज आना है आपको, ठीक। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा।